गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स देखो बच्चो यह आपकी जीके की बुक है जिसका नाम है जीके नाव क्लास सेकंड आज मैं आपको बुक का पेज नंबर फॉर और फाइव करवाने जा रही हूं जिसमें हम प्लाइच के बारे में पढ़ेंगे तो देखो बच्चो इसमें यह क्या लिखा हूँ है प्रिटी फ्लाइच मतलब सुन्दर को तो सबसे पहले हम हैडिंग पढ़ेंगे लुक एट दीज फ्लाइच इन फ्लाइच को देखो राइट नें उनके नाम लिखो, choose from the box, आपको help box दिया है, उसमें से choose करके आपको पहले line पढ़नी है, उसके बाद उसमें सही answer फिल करना है, तो सबसे पहले number one पे ये क्या लिखा हुआ है, this pretty flower has a sweet smell, ये है pretty flower मतलब सुन्दर फूल जिसकी भिनी भिनी कुश्बू होती है, तो ये कौन सा flower है, rose, कौन सा flower है, rose, तो हम यहाँ पे लिखेंगे, r, o, s, e, rose, तो बच्चों आपने ध्यान देना है, जो आपको help box दिया हुआ है, उसमें जो names लिख हुए हैं, वो small letter से शुरू किये गए हैं, लेकिन आपको यहाँ पर capital letter से शुरू करने हैं, next, देखो लाइन पढ़ेंगे पहले, this flower comes in many colors, यह है जो फूल है, यह है, कई रंगों में आता है, कई रंगों के होते हैं यह फूल, तो ये कौन सा flower है, marigold, तो हम लिखेंगे, m-a-r-i-g-o-l-d, marigold, next है, देखो, third number, this small white flower has shiny leaves, यह है, छोटा फूल, जिसकी पत्यां चमगिल्ली होती है, यह कौन सा flower है, jasmine, तो हम लिखेंगे, j-a-s-m-i-n-e, jasmine, next, four number है, this flower turns towards sunlight, यह जो फूल है, वो सूरज की रोशनी की तरफ मुड़ जाता है, मितलब जिस तरफ सूरज होता है, उसी तरफ यह फूल घूम जाता है, तो इस फूल का नाब क्या नाम है, sunflower, क्या नाम है इस फूलार का, sunflower, s-u-n-f-l-o-w-e-r, sunflower, next, five number, this colorful flower blooms in spring, यह है, color full मतलब होता है, रंगीन, यह है, रंगीन, फूल, blooms होता है, खिलना, और spring होता है, बसंत्रितू, यह है जो फूल है, यह है, बसंत्रितू में खिलता है, तो इस फूलार का क्या नाम है, टूलिप, टी, यू, ल, आई, पी, चूलिप, next, six number है, this is the national flower of India, national flower मतलब राश्ट्रिय फूल, यह है, इंडिया का राश्ट्रिय फूल है, तो यह कौन सा flower है, lotus, एल, ओ, टी, यू, एस, lotus, देखो बच्चो, next है, to, do, देखो, इस बोक्स में एक नाइन लिक हुई है, पहले हम वो पढ़ेंगे, who, always, wore a red rose, वो कौन थे, who, वो कौन थे, जो हमेशा एक red rose, मतलब लाल उलाव अपने पास रखते थे, तो वो कौन थे, यह किसकी पिच्चर है, चाच्चा नहरू, तो पहले हम चाच्चा नहरू जहां पर लिखा हुआ है, उसको circle करेंगे, अब देखो बच्चो, चाच्चा नहरू कौन थे, इनका पूरा नाम पंडित ज्वारलार नहरू था, इनका जनम कब हुआ था, 14 तो नवंबर को, जिसको हम children ray के रूप में मनाते हैं, तो बच्चो, देखो मैंने आज आज आपको flowers name करवाए हैं, सब बच्चों को अच्छे से इनको लिखना है और याद करना है, thank you.